नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका TradelikeMBA में। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि क्या Bitcoin एक Million Dollar की प्राइस तक पहुँच सकता है क्या इन द near future. ये सबसे पहली बार सुनने में बहुत ही इम्पॉसिबल सा लगता है, बट आज इस वीडियो में मैं आपको कुछ सिनेरियोज से एक्सप्लेन करूँगा कि Bitcoin के प्राइसेस एक Million Dollar तक पहुँचना क्यों इम्पॉसिबल नहीं है एंड कैसे ये सिनेरियो काफ़ी हद तक पॉसिबल है इन केस ऑफ Bitcoin. तो सबसे पहले कुछ स्टेटिस्टिक्स देखते हैं Bitcoin के रिगार्डिंग। Bitcoin ने कंसिस्टेंटली आउट परफॉर्म किया है Gold, S and P 500 जो कि यूएस का लार्ज स्केल मार्केट इंडेक्स है, एंड निफ्टी 50 को पिछले 10 सालों में। अगर हम परसेंटेज रिटर्न्स की बात करें तो Bitcoin का रिटर्न पिछले 10 सालों में छब्बीस हज़ार परसेंट रहा है, यानी आपका एक लाख रुपए Bitcoin में 10 साल पहले इन्वेस्ट किया हुआ आज दो करोड़ साठ लाख रुपए होता। इसके कंपैरिजन में Gold के रिटर्न्स पिछले 10 साल में केवल 55% रहे हैं। अगर हम Bitcoin को यूएस एंड इंडिया के मार्केट से कंपेयर करें तो यूएस के मार्केट इंडेक्स S and P 500 ने पिछले 10 सालों में 210% का रिटर्न दिया है एंड इंडिया की निफ्टी 50 ने 165% का रिटर्न दिया है लास्ट 10 साल में। तो आप देख सकते हैं Bitcoin के रिटर्न्स के सामने बाकी सारे एसेट क्लासेस या मार्केट इंडेक्स के रिटर्न्स बहुत ही कम हैं। ऐसा क्यों है एंड Bitcoin ने इतने अबनॉर्मल रिटर्न्स कैसे दिए, ये हम अब आगे वीडियो में डिस्कस करेंगे। अब आप लेफ्ट में इस चार्ट को देखिए। ये चार्ट वर्ल्ड के सभी एसेट क्लासेस को उनके मार्केट कैपिटल के बेसिस पर रैंक किया हुआ है। तो सबसे इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन इस चार्ट से ये देखने को मिलता है कि Bitcoin का टोटल मार्केट कैपिटल Gold के मार्केट कैपिटलाइजेशन का केवल 6% है। Gold का टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन पूरी दुनिया में 9 ट्रिलियन डॉलर है एंड Bitcoin का टोटल मार्केट कैपिटल पूरी दुनिया में छह सौ इक्यावन बिलियन डॉलर यानी केवल 0.6 ट्रिलियन डॉलर है। तो आपको इससे एक आइडिया लग गया होगा कि Bitcoin का करंट मार्केट वैल्यूएशन कितना कम है Gold के कंपैरिजन में, इसका क्या सिग्निफिकेंस है एंड ये फ्यूचर में Bitcoin के प्राइस को कैसे इंपैक्ट कर सकता है, ये अब हम आगे वीडियो में डिस्कस करेंगे। कुछ और ट्रेंड्स जो अभी पिछले 5 से 6 महीने में देखने को मिला है वो ये है कि इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स अगस्त 2020 से अपने Gold एंड Gold के एक्सचेंज ट्रेडेड फंड्स में इन्वेस्ट किए हुए पैसे को सेल करके उन्होंने Bitcoin में इन्वेस्ट करना शुरू कर दिया है। Bitcoin में इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट का ट्रेंड अगस्त 2020 से कंसिस्टेंटली चला आ रहा है। अब इन सारे ट्रेंड्स के पीछे Bitcoin के कुछ स्पेशल फीचर हैं जो पूरी दुनिया के इन्वेस्टर्स को Bitcoin में इन्वेस्ट करने के लिए सोचने पर मजबूर कर रहे हैं। तो चलिए अब हम इनको डिस्कस करते हैं।
अगर आप राइट साइड में चार्ट को देखें तो आपको Bitcoin के स्केर्स नेचर के बारे में पता चलेगा। जैसे कि Gold एक लिमिटेड रिसोर्स है, सिंस धरती के अंदर टोटल Gold लिमिटेड है एंड इसको आगे कोई भी कंट्री की गवर्नमेंट एक्स्ट्रा Gold नहीं बना सकती, अनलाइक पेपर करेंसी जिसको एक पर्टिकुलर गवर्नमेंट अपने सेंट्रल बैंक के थ्रू एक्स्ट्रा मनी प्रिंट कर सकती है। 88% Bitcoin ऑलरेडी सर्कुलेशन में आ चुके हैं डिजिटल करेंसी के फॉर्म में। पूरी दुनिया में केवल 21 मिलियन बिटकॉइंस ही अवेलेबल हैं एंड इसमें से 18 मिलियन बिटकॉइंस ऑलरेडी माइन किए जा चुके हैं। Bitcoin की माइनिंग कैसे होती है एंड इसमें इन्वेस्ट कैसे कर सकते हैं, इस पर मैं एक वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ। तो अगर आपको Bitcoin की माइनिंग के बारे में फर्दर जानने की क्यूरियोसिटी है तो आप उस वीडियो को चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो फाइनली अब इस सेक्शन में हम डिस्कस करते हैं कि Bitcoin का प्राइस कैसे एक Million Dollar तक भी पहुँच सकता है। तो since gold and Bitcoin similarly behave करते हैं एंड if future में Bitcoin Gold के मार्केट कैपिटलाइजेशन को अचीव कर जाता है तो Bitcoin का फ्यूचर प्राइस सीधे सीधे छः लाख डॉलर तक पहुँच जाएगा, जो कि पंद्रह टाइम ज़्यादा है Bitcoin के करंट मार्केट प्राइस के। जैसे कि मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, अगर इसमें और ज़्यादा इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स Bitcoin में इन्वेस्ट करने लगे instead of gold portfolio hedging के पर्पस के लिए, then Bitcoin की प्राइस में रैपिड इंक्रीज आ जाएगा, सिंस Bitcoin की सप्लाई भी Gold की सप्लाई की तरह पूरी दुनिया में लिमिटेड है। बड़े इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स को देखकर retail investors and fund managers भी Bitcoin में पैसा लगाने लगेंगे, जिससे Bitcoin का प्राइस फर्दर ऊपर आ सकता है। तो इन्हीं सब फैक्टर्स की वजह से Bitcoin का प्राइस 6 लाख डॉलर से एक Million Dollar तक काफ़ी जल्दी चला जाएगा in medium to long term. तो फ्रेंड्स, आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको जानना है कि Bitcoin में आप एज अ रिटेल इन्वेस्टर्स कैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं, तो आप मेरी how to invest in Bitcoin वाली वीडियो देख सकते हैं। अब आपसे मेरी मुलाकात नेक्स्ट वीडियो में होगी। तब तक के लिए thank you and happy learning.